Hey guys and welcome back to your आपके अपने चैनल मूवी इन शॉर्ट में। आज हम बात करेंगे 2019 में रिलीज़ हुई मूवी The Silence के बारे में, जिसमें कुछ क्यूरियस साइंटिस्ट की लापरवाही से पूरे अर्थ पर टूट पड़ती है धरती के नीचे रहने वाले खतरनाक bat creatures. Before starting shout out उन सभी को जिन्होंने पिछले वीडियो में मेरे क्वेश्चन का सही आंसर दिया था एंड उनका नाम है DJ Nahid gamer, Shiv God Shiv, Jai Sukhani, Koshavrinu, Armaan F F, Abdul Majid and subconscious mind. And thank you उन सभी फैमिली मेम्बर्स को जो मेरी वीडियोस को देखना पसंद करते हैं। मूवी शुरू होती है ज़मीन के काफ़ी नीचे, जहां एक एक्सप्लोरेशन टीम किसी चीज़ की रिसर्च में ज़मीन के हज़ार फुट नीचे एक बहुत ही पुरानी केव की तलाश में अंदर गए थे। उन्हें जब वो पुरानी गुफा मिलती है तो वो अपनी इस सक्सेस पर बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, लेकिन उनकी ये खुशी जल्द ही खौफ में बदलने लगती है। कुछ देर बाद उन्हें उस अंधेरी गुफा से अजीब आवाज़ें आने लगती हैं और इससे पहले कि उन सभी को कुछ समझ आए, उन पर बहुत सारे बैट्स यानी कि चमगादड़ हमला कर देते हैं और कुछ ही पलों में वो सारे बैट्स टीम के सभी मेंबर्स को मार डालते हैं और फिर ऊपर यानी कि पृथ्वी की सतह पर आ पहुंचते हैं। यहाँ पर हम इन बैट्स को क्लियरली देख पाते हैं एंड ये तो क्लियर था कि ये कोई आम चमगादड़ तो बिल्कुल भी नहीं थे। अब सीन चेंज होती है एंड हम एली को देखते हैं। एली एक डेफ यानी कि उसे कुछ भी सुनाई नहीं देता था और इसी वजह से हर कोई उसे बुली किया करता था। एली अपने फैमिली और करीबी लोगों से साइन लैंग्वेज में बात करती थी। रात में एली खुशी से अपनी फैमिली के साथ डिनर कर रही थी और तभी टीवी पर न्यूज़ से उन्हें ये पता चलता है कि पूरी शहर में चमगादड़ जैसे दिखने वाले अजीब क्रिएचर्स हमला कर रहे थे। प्रिकॉशन के तौर पर उन्हें ये पता चलता है कि इन अजीब क्रिएचर से बचने के लिए उन्हें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करनी होगी, क्योंकि बैट्स के सुन पाने की एबिलिटी बहुत ही तेज़ होती है। छोटी से छोटी नॉइज़ को भी ये बैट क्रिएचर्स डिटेक्ट कर लेते हैं एंड उस नॉइज़ की सोर्स पर हमला कर देते हैं। एली कहती है कि उनका शहर काफ़ी नॉइज़ी था और इस शोर के कारण उन सबका बच पाना नामुमकिन था, इसलिए क्यों ना वो जल्दी से इस शहर से बाहर निकल जाए जहां बिल्कुल भी शोरगुल ना हो, जिस पर पूरी फैमिली यहां से निकलने के लिए तैयार हो जाती है। इसी दौरान उनका पड़ोसी ग्लेन भी उनके साथ आने की ज़िद करता है और इस जर्नी में उनके साथ उनका पड़ोसी ग्लेन भी शामिल हो जाता है। अपनी अपनी गाड़ियों में बैठ सभी यहाँ से निकल पड़ते हैं। बीच रास्ते में एक अनजान आदमी गन पॉइंट पर उनसे गाड़ी छीनने की कोशिश करता है, जिस पर पीछे से ग्लेन अपनी बंदूक से उस आदमी पर गोली चला देता है और ये सभी अपनी जर्नी में आगे कंटिन्यू करते हैं। सभी जब ये हाईवे पर पहुंचते हैं तो वहाँ पर काफ़ी ट्रैफिक जाम था, जिस वजह से वो आगे नहीं बढ़ पाते। ग्लेन इस पर कहता है कि इस तरह से वो कभी भी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाएंगे और इसीलिए वो सब दूसरे रास्ते पर निकल पड़ते हैं। रास्ते में ग्लेन की कार के सामने कुछ हिरण आ जाते हैं, जिन्हें बचाने के चक्कर में ग्लेन खुद खाई में गिर जाता है और बहुत बुरी तरह से घायल हो जाता है।
एली के फादर ग्लेन को कार से निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन ग्लेन के पैर कार में फंस चुकी थी। ग्लेन की मदद करने के लिए वो कुछ और करें कि तभी अचानक ये क्रीचर्स आकर ग्लेन की कार पर हमला कर देते हैं। बचने के लिए एलन की फैमिली जल्दी से अपनी गाड़ी में बैठ जाते हैं। क्रीचर्स को देख एलन का डॉग उन पर भौंकना शुरू कर देता है। आवाज़ सुनकर क्रीचर्स अब उन पर भी हमला करना शुरू कर देते हैं। ग्लेन, जो कि अब भी जख्मी हालत में अपनी कार में फंसा हुआ था, उन क्रीचर्स पर शूट करने लगता है ताकि क्रीचर्स उन्हें छोड़कर उसकी ओर अट्रैक्ट हो, और एग्जैक्टली ऐसा ही होता है। सारे क्रीचर्स ग्लेन पर हमला करके उसे खाने लगते हैं। अब एलन का डॉग फिर से भौंकना शुरू कर देता है, जिससे क्रीचर्स दोबारा उन पर हमला करने लगते हैं। एलन के पिता डॉग को ना चाहते हुए भी गाड़ी से बाहर निकाल देते हैं, वरना नहीं तो सब लोग मारे जाएंगे। एली इस पर बहुत ही रोने लगती है, जिससे उसे डैड और मदर साइन लैंग्वेज में उसे शांत कराने की कोशिश करते हैं। नाउ ये इनके लिए एक प्लस पॉइंट था, क्योंकि वो बिना कोई आवाज़ किए एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकते थे। अब गाड़ी को वहीं छोड़कर सब पैदल ही आगे बढ़ने लगते हैं, जहां उन्हें एक घर दिखाई देती है। घर के चारों ओर काफ़ी ऊंची रेलिंग्स थी। घर के पास पहुंचते ही एक बूढ़ी औरत अपनी गन लिए उन पर शूट करके उन्हें वहां से भगाने की कोशिश करती है, लेकिन गोली के शोर से वो क्रीचर्स उल्टा उस बूढ़ी औरत पर हमला करके उसे नोच नोच कर खा जाते हैं। अब वो घर पूरी तरह से खाली था और इस वक्त इससे बेहतर जगह और उन्हें नहीं मिलने वाली थी, इसलिए एलन और उसकी फैमिली वहीं रहने का डिसीजन लेते हैं। घर के बाहर एक सीवर यानी कि ड्रेनेज पाइप था, जिसे क्रॉस करके उन्हें घर के अंदर जाना था। सबसे पहले एली के डैड पाइप को क्रॉस करके अंदर चले जाते हैं, जिसके बाद एली और उसका भाई भी पाइप को क्रॉस करने लगते हैं। लेकिन टनल के बीच में एक जहरीला सांप एली के भाई के सामने आ जाता है। सांप उसे काट पाए इससे पहले ही एक क्रीचर उस सांप को मार डालता है, क्योंकि क्रीचर ने सांप के हिसिंग साउंड को सुन लिया था। एंड इसी चलते एली और उसका भाई भी सही सलामत टनल क्रॉस कर लेते हैं। आखिरी में जब मदर टनल के अंदर जाने लगती है, एक क्रीचर उसके पैर को पकड़ लेता है। फादर जल्दी से वहां पर पड़े हुए ट्री कटर मशीन को स्टार्ट कर देता है, जिससे बहुत ही तेज़ आवाज़ें होने लगती हैं और सभी क्रीचर्स अब मदर के पैर को छोड़कर उस मशीन की ओर बढ़ने लगते हैं। घर के अंदर जाने पर जब वो सब मदर की लेग को देखते हैं तो बहुत ही बुरी तरह से घायल हो चुका था और शरीर में काफ़ी तेज़ी से इन्फेक्शन स्प्रेड होने लगती है। इन्फेक्शन से बचने के लिए उन्हें एंटीबायोटिक की ज़रूरत थी। एली और उसके डैड अब यहाँ से एंटीबायोटिक के तलाश में बाहर शहर में जाते हैं। वहाँ पहुँचने पर वो दोनों ये जल्दी ही नोटिस करते हैं कि वहाँ पर एक भी इंसान नहीं था और हर जगह बस सन्नाटा ही छाया हुआ था। बिना और वक्त गवाए वो दोनों जल्दी से एक मेडिसिन स्टोर में जाते हैं। स्टोर के अंदर फर्श पर हम देखते हैं कि बहुत सारी इंसानी लाशें पड़ी हुई थी। एली जब लाशों को ध्यान से देखती है तो उन्हें ये पता चलता है कि वो क्रीचर्स मरे हुए इंसानों की लाशों के अंदर अपने एग्स यानी कि अंडे दे रहे थे। अंडे बस एक या दो नहीं बल्कि सौ के तादाद में थे।
एली के मुंह से चीख निकल जाती है। आवाज़ स्टोर के अंदर क्रीचर्स आना शुरू हो जाते हैं, लेकिन फिर से एली के डैड अपना दिमाग चलाते हैं और फायर अलार्म को ऑन करके क्रीचर्स के ध्यान को भटका कर वहाँ से निकलने में कामयाब हो जाते हैं। स्टोर के बाहर उन दोनों को एक प्रीस्ट मिलता है जो कि काफ़ी वियर्ड था। पादरी उनसे इशारों में अपनी किसी ग्रुप में शामिल होने की बात करता है, लेकिन एली के फादर उसे मना करके वहाँ से निकलने लगते हैं। प्रीस्ट उन्हें रोककर अपना मुंह खोलता है तो ये पता चलता है कि उसका जीभ कटा हुआ था। अब यहाँ से ये लोग सीधे घर पहुंचकर एली की मदर को एंटीबायोटिक्स देते हैं, जिससे उसकी हालत में थोड़ी सुधार आने लगती है। इसी दौरान एली अपने एक दोस्त जिसका नाम रॉब था उससे टेक्स्ट करके बात कर रही थी। उसे पता चलता है कि इन सब के चक्कर में रॉब के मॉम डैड दोनों की मौत हो चुकी थी और रॉब किसी तरह से अभी तक सर्वाइव कर रहा था। रॉब एली से कहता है कि वो नॉर्थ की ओर बढ़ रहा था क्योंकि वहाँ पर एक रिफ्यूजी कैंप था जिसमें बहुत सारे लोग सेफली शेल्टर ले रहे थे। नेट पर चेक करने पर एली को इन्फॉर्मेशन मिलती है कि ये क्रीचर्स बहुत ही ज़्यादा ठंडी जगहों पर सर्वाइव नहीं कर पाते। वो सोचती है कि अगर वो भी नॉर्थ की ओर आगे बढ़े तो उनके सर्वाइवल के चांसेस बढ़ जाएंगे। नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि वही वियर्ड प्रीस्ट घर के बाहर खड़ा था और आज उसके साथ उसके ग्रुप के कुछ और लोग भी थे। वो फिर से उन्हें अपनी ग्रुप में शामिल होने को कहता है, लेकिन एली के फादर फिर से उसे साफ-साफ मना कर देते हैं। यहाँ हमें पता चलता है कि पादरी को बस एली में ही दिलचस्पी थी और ना कि उसके फैमिली मेम्बर से। दरअसल प्रीस्ट एक साइकोटिक आदमी था जो खुद एक किंग बनना चाहता था और उसे एली जैसे मेंबर चाहिए थे जिससे वो इस क्रिएचर्स के वर्ल्ड में सर्वाइव कर पाए। एली के पिता अब गुस्से से गन लेकर प्रीस्ट को अपने लोगों के साथ वहाँ से निकल जाने को कहते हैं, जिस पर प्रीस्ट चुपचाप वहाँ से चला जाता है। उसी रात घर के बाहर उन्हें एक छोटी लड़की खड़ी दिखती है जो कि अकेली थी। आउट ऑफ काइंडनेस फैमिली उसे घर के अंदर ले आते हैं। तभी अचानक से घर के अंदर रखी हुई सारी मोबाइल फ़ोन्स एक ही साथ रिंग होना शुरू होती है और काफ़ी तेज़ आवाज़ होने पर सारे क्रीचर्स घर के अंदर आने की कोशिश करने लगते हैं। इन आवाज़ों को रोकने के लिए एली के पिता उन सारे फ़ोन्स को पानी में डुबाकर उन्हें ख़राब करने की कोशिश करते हैं। तभी प्रीस्ट अपने ग्रुप के साथ घर के अंदर आ जाता है और एली को ज़बरदस्ती अपने साथ ले जाता है। एली को बचाने के लिए उसकी दादी प्रीस्ट की ग्रुप पर हमला कर देती है एंड ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती है, जिससे क्रीचर्स का ध्यान उन पर आए और क्रीचर्स उन पर अटैक कर देते हैं। इसके चलते एली दौड़कर अपनी फैमिली के पास जा पहुंचती है, लेकिन इसकी दादी माँ की बुरी तरह से मौत हो जाती है। दादी के गुजर जाने पर फैमिली अब बहुत ही सैड हो जाती है और डिसाइड करते हैं कि वो यहाँ से निकल जाएंगे। बीच रास्ते में फिर से उनका सामना प्रीस्ट और उसकी ग्रुप से होता है एंड उनके आपस में लड़ाई शुरू हो जाती है, जिसमें एली के पिता प्रीस्ट को मारने में कामयाब हो जाते हैं। एंड सीन में हम एली, उसके भाई, मॉम और डैड को देखते हैं जो कि नॉर्थ की ओर आगे बढ़ते हैं, जहाँ पर आखिर में एली अपने दोस्त बॉब से मिलती है।
एली और बॉब को बो एंड एरोज की मदद से हम क्रीचर्स को हंट करते देखते हैं एंड अब इंसानों ने साइन लैंग्वेज अपनाना सीख लिया था, जिससे वो क्रीचर्स की इस दुनिया में भी सर्वाइव कर पाएँ। And the movie ends. Question of the video is, Ellie के फैमिली में टोटल कितने लोग थे? पहले पांच सही आंसर्स को मैं नेक्स्ट वीडियो में शाउट आउट दूंगा। Stay tuned for more videos and video को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, इससे मुझे यूट्यूब कंटिन्यू करने में काफ़ी मोटिवेशन मिलती है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो do subscribe and support our movie family. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।